नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. मेष राशि वालों, संघर्ष हुआ खत्म, शीघ्र मिलेगी खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है और गोचर में ग्रहों की स्थिति कुछ इस प्रकार से अभी बन रही है कि आपकी जीवन वैसे भी सफल रहने वाला है। आप जो भी करेंगे हर कार्य में सफलता मिलेगी। लेकिन हम आज इस टॉपिक पर बात कर रहे हैं कि जीवन का संघर्ष खत्म हो रहा है। मेष राशि अग्नि तत्व की राशि है और आपके अंदर ऊर्जा बहुत होती है। मेष राशि सभी राशियों में सबसे ज़्यादा मजबूत राशि है और आपके अंदर चूंकि ऊर्जा बहुत होती है क्योंकि यहाँ पर सूर्य आपका सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ग्रह है और मेष राशि वाले साहसी, नेतृत्व करने वाले और थोड़े से क्रोधी होते हैं और लीडरशिप का गुण आप में भरा हुआ होता है और आपका स्वामी स्वयं मंगल है। मेष राशि में सूर्य उच्च के होते हैं और अभी उच्च का सूर्य जीवन के बहुत सारे लाभ सबको दे रहे हैं। मेष राशि वाले उनमें से खास हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं संघर्ष की। कुंडली के त्रिकोण भाग इनके स्वामी लग्न पांचवा नौवां खाना के स्वामी बताते हैं कि जीवन में संघर्ष कितना होगा और पांचवा खाना सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। इसे संतान खाना भी कहते हैं, बुद्धि का भाव भी कहते हैं और इसके स्वामी मजबूत होने से जीवन का संघर्ष कम हो जाता है। पांच भाव यानी पांचवा खाना अगर मजबूत हो तो ऐसी दशा में कम प्रयास में बड़ी सफलताएं मिलने लगती है जीवन में। लेकिन पंचम भाव अगर कमजोर हो तो ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो मेष राशि वालों, आपके जीवन में बहुत ही कम उम्र से ही संघर्ष शुरू हो जाता है। तो संघर्ष यहाँ पर मेष राशि वालों में बचपन से ही शुरू हो जाता है और यहाँ आप संघर्ष को खत्म करने के लिए क्या करें ये भी हम बतलाएंगे। अगर आपके धन की बात करें तो मेष राशि वालों को धन मध्यम चाहिए जीवन में, ना कम ना ज़्यादा। हाँ, आपकी इच्छा धन बचाने की जरूर होती है, लेकिन धन की परेशानी है तो फिर ये भी एक संघर्ष का कारण हो जाता है। हर राशि की अलग-अलग एलिमेंट होते हैं, अलग-अलग तत्व होते हैं, ताकत होती है और कमजोरी भी होती है। और मेष राशि वालों के लोग जो होते हैं सामान्यतः चंचल होते हैं, तुनक मिजाज होते हैं, दिमाग एक जगह पर इनका स्थिर नहीं होता और छोटी-छोटी बात इनको कभी-कभी बुरी भी लग जाती है। वैसे तो शनिदेव मेष राशि में कर्म और लाभ के स्वामी हैं और बनी बिना शनि के ना तो आपका करियर बढ़िया होता है और ना ही धन का लाभ होता है जीवन में। तो पैसे का खर्च भी शनि ही करवाता है। यानी संघर्ष के लिए बहुत सारी चीज़ें जिम्मेदार होती हैं, लेकिन जैसा हमने टॉपिक रखा है, संघर्ष हो रहा है खत्म। आपको जीवन का संघर्ष खत्म करने के लिए क्या करना चाहिए?
और ऐसा क्या करें कि जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आती रहे। दोस्तों, सबसे पहले तो आप ये जान लें आपका स्वामी सूर्य हैं, क्योंकि यहाँ पर सूर्य बहुत मजबूत होते हैं और सूर्य का धातु होता है तांबा। तो आपको अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए गले में एक स्फटिक की माला धारण करनी चाहिए। आपको सफ़ेद स्फटिक की माला मार्केट में मिल जाएगी दो ढाई तीन सौ रुपये, और अगर आप बहुत अच्छा चाहते हैं, नॉर्मली ये मिल जाएगी, तो फिर वो हज़ारों में आता है। आप अपनी पॉकेट देख के ही लीजिएगा। दोस्तों, तांबे का छल्ला आप बाएं हाथ की रिंग फिंगर में जरूर धारण करें रविवार के दोपहर के समय, और ऐसा करने से जीवन का संघर्ष कम होगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा और आपका जो क्रोध है वो भी कम होगा। साथ ही साथ आप रोज नहाने के बाद केसर या हल्दी का तिलक लगाया कीजिए कंठ पर या माथे पर, और घर से बाहर निकलने के समय बड़ों का आशीर्वाद लें या फिर अपने इष्ट को याद करके निकलें। ऐसा करने से आपको कार्यों में सफलता भी मिलेगी और जीवन का जो संघर्ष वाला पार्ट है वो धीरे-धीरे खत्म होता चला जाएगा। साथ ही भगवान सूर्य को प्रणाम जरूर कर लिया करें। एक बार संभव हो तो एक लोटा जल अर्पित कर दें। शनि चूंकि यहाँ धन देता है तो शनिदेव के लिए आप अपने से जो आपके छोटे हैं, आपके जो अंदर काम करते हैं, उनका आप इज्जत करें, उनको सम्मान दें। इससे ज़्यादा कुछ और करने की आवश्यकता नहीं है और बिना मतलब पे उन पे क्रोध ना जाहिर करें, क्योंकि वो अगर प्रसन्न हैं, आपके जो अंदर काम करते हैं, आपके जो नीचे हैं, तो उससे क्या होगा, आपका जीवन में शनि शनिदेव खुशियों का आगमन कराएंगे और संघर्ष कम होगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हम फिर मिलेंगे किसी अन्य टॉपिक के साथ। धन्यवाद।